Reapply करने के 18 घंटे बाद यूट्यूब ने इस चैनल को Monetize कर दिया है। जी हाँ, आप सही सुन रहे हो, Reapply करने के बाद। तो Reapply करने का सही प्रोसेस क्या है भाई, मुझे भी बतला दो। आप सोच रहे होंगे ना, तो वही चीजें आज के इस video में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं, बतलाने वाला हूं। इन्होंने तो पेड सर्विस लिया था, बट मैं आपको वह चीज फ्री में बतलाने वाला हूं। तो इस video को लाइक कर दो यार, और video को एंड तक देखो ताकि आप सीख पाओ। सबसे पहला चीज आपके चैनल पे आया है Reused Content. Content मीन्स आपके वीडियोस, बट रीयूज्ड यह एक प्रॉब्लम है। इनके चैनल पे जो वीडियोस थे वो बाईस सौ से भी ज्यादा वीडियोस थे और एक लाख सत्तर हजार सब्सक्राइबर्स हैं। दोस्तों उस बाईस सौ वीडियोस में मैंने फाइंड आउट किया है Reused Content को। उस बाईस सौ वीडियोस को रिव्यू करने के बाद मैंने Reused Content को पता किया, उसको फिक्स किया और इस चैनल को Monetize करा दिया। जैसे कि मैंने आपको बतलाया, आपको फ्री में बतलाने वाला हूं, तो भाई आप बस एक लाइक कर दो, आपको बस इतना ही करना है। चलिए आज के इंटरेस्टिंग video को शुरू करते हैं। दोस्तों जो भी यूट्यूब चैनल है जिसमें भी Reused Content आता है, उस पर आप देखेंगे आपको तीन चीजें दिखेगी। एक है शॉर्ट वीडियोस, दूसरा लॉन्ग वीडियोस और तीसरा है लाइव। इस तीन तरह के ही कंटेंट आपके चैनल पे होते हैं, राइट। तो इस तीन तरह के कंटेंट को आपको रिव्यू करना है। वो कैसे करना है भाई, अपील करना और Reapply करना, ये दो एक प्रोसेस है जिसकी वजह से आपका चैनल Monetize होता है। लेकिन अपील कैसे करना है वो video के एंड में बतला दूंगा, बट Reapply करना कैसे है वो इस video में बतलाऊंगा। लेकिन उससे पहले आपको पता करना पड़ेगा कि आपके लाइव वीडियोस में है Reused Content या शॉर्ट वीडियोस में है या फिर लॉन्ग वीडियोस में है। वो मैं आपको बतला ही देता हूं, बस आप लोग ध्यान से देखना। दोस्तों जब इनके मैंने लाइव वीडियोस में चेक किया तो मुझे कुछ ऐसे कंटेंट नजर आए, कुछ ऐसे वीडियोस नजर आए जो कि इनके टीचर्स के द्वारा, जो कि इनकी जो फैकल्टी होती है, इनकी टीम होती है, उनके द्वारा जब लाइव क्लासेस किए जाते हैं टीचर्स के द्वारा, तो उसमें ये होता है कि लाइव को स्टार्ट किया जाता है, उसके बाद टीचर आते हैं। किसी रीजन से एक मिनट, दो मिनट या जितने मिनट की वीडियोस इनकी लाइव वीडियोस बन गई, चल गई लाइव, और उसमें कोई भी एक्टिविटी नहीं हुई, ना तो कोई उनका कोई कंटेंट है, ना वो खुद है, ना कुछ एक्सप्लेन कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ लाइव वीडियोस ऑन हो गई और उसके बाद वो एंड हो गई और वह अपलोड हो गई। तो इस रीजन से इनके लाइव वीडियोस वाले टैब में मैंने चेक किया तो ऐसे मुझे काफी सारे वीडियोस नजर आए जिसको मैंने इनसे पहले प्राइवेट करवाया। आपको लास्ट में डिलीट करना है, लेकिन कब करना है वो बतलाऊंगा, बट पहले प्राइवेट करवाया। तो आपको भी ऐसे ही करने हैं, अपने लाइव वीडियोस को चेक करना है। अगर आप लाइव करते हैं तो वहां पर चेक करेंगे कुछ ऐसे वीडियोस तो नहीं है जिसको मैंने लाइव किया है, उसमें कोई भी वॉइस नहीं आई है, कोई फेस नहीं आया है, कोई भी एक्टिविटी नहीं हुई है, तो पहले उसको प्राइवेट करा दिया। ओके, उसके बाद बारी आती है शॉर्ट वीडियोस की। लॉन्ग की लास्ट में बतलाऊंगा क्योंकि ज्यादा दिक्कत आपके शॉर्ट वीडियोस में होती है। जब मैंने इनके शॉर्ट वीडियोस को रिव्यू किया, देखा, तो वहां पे मुझे समझ में आया कुछ ऐसे इनके जैसे मोबाइल ऐप वगैरह होते हैं तो उसका जो स्क्रीनशॉट होता है वो इन्होंने लगा दिया हुआ था और उसमें बैकग्राउंड म्यूजिक वगैरह ऐड करके शॉर्ट वीडियोस इनके अपलोड करे गए थे। तो वह प्रॉब्लम जो है आपके चैनल पे भी होता है। कैसे होता है भाई, आप क्या करते हैं, कोई भी स्क्रीनशॉट या कुछ भी ऐसा लेते हो फोटोज किसी का, उस पर आप डायरेक्टली बैकग्राउंड म्यूजिक चेप कर अपलोड कर देते हो, बट ये चीजें नहीं करनी है। तो ऐसे वीडियोस जो भी इनके थे उसको भी मैंने प्राइवेट करवाया।
दूसरा, और भी कुछ प्रॉब्लम थे शॉर्ट्स में इनके। एग्जाम से रिलेटेड कोई भी जैसे मोटिवेशनल लाइन होती है या कुछ भी होता है जो इंस्टाग्राम या कहीं भी आपको मिल जाता है, तो वहां से उठाकर इन्होंने अपलोड कर रखा था, तो कुछ मिस्टेक्स ऐसी भी थी। तो इस तरीके से इनके शॉर्ट वीडियोस में प्रॉब्लम थी। वही चीज़ें आपके शॉर्ट वीडियोस में प्रॉब्लम हो सकती है, तो वो चीज़ें आपको सुधारना है। अब बात करते हैं लॉन्ग वीडियोस की। फिर उसके बाद मैंने इनके लॉन्ग वीडियोस को चेक किया, जहां पे मुझे सारा कुछ ठीक नजर आया, बट आपके चैनल पे कुछ दिक्कत आ सकती है। वो दिक्कत क्या होगी वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। आपके चैनल पे कुछ लॉन्ग वीडियोज ऐसे होगी जिसमें आप इंक्लूड नहीं होंगे, आप उसमें कोई भी एक्टिविटी नहीं कर रहे होंगे, वह वीडियोस कहीं और से अपलोडेड की गई होगी, मतलब कि डाउनलोड करके कहीं से अपलोड की गई होगी, या फिर हो सकता है कि आपने उसकी स्क्रीन की रिकॉर्डिंग कर ली है, या फिर वो चीज़ें कहीं पे हो रही होगी जिसको आपने अपने फ़ोन से रिकॉर्ड किया है और आप उस कंटेंट को अपना मान रहे हैं, बट वह कंटेंट आपका नहीं है। जो एक्ट कर रहा था, जिसकी आपने रिकॉर्डिंग करी है, वह कंटेंट ओरिजिनल था, उस बंदे का कंटेंट ओरिजिनल था। तो आप अपलोड कर रहे हो तो आपका चैनल ऐसे Monetize नहीं होगा। तो यह चीज़ें आपको कुछ सुधारने हैं अपने चैनल पे, और उसके बाद आपको क्या करना है, फिर से एक बार डीप रिव्यू करना है लाइव वीडियोस को, शॉर्ट वीडियोस को, लॉन्ग वीडियोस को, जिसमें भी आपका फेस नहीं होगा, आपका वॉइस नहीं होगा, आपका कोई भी एक्टिविटी नहीं होगा, आप उसमें इंक्लूड नहीं होंगे, या वह वीडियो दो बार अपलोड की गई होगी, एक से ज्यादा बार अपलोड की गई होगी, तो वैसे वीडियोस को पहले प्राइवेट करेंगे। फिर आप देखेंगे कि Reapply का डेट क्या है आपका। जैसे आपके Reapply बटन इनेबल हो जाए, Reapply डेट आ जाए, तो आपको क्या करना है, जो भी आपने प्राइवेट किए हैं उस वीडियोस को, जो भी दूसरों की है या फिर जिसमें वॉइस नहीं है, जो कि डायरेक्टली अपलोड किए गए हैं, कुछ ऐसे हैं जिसमें सिर्फ म्यूजिक है, तो उन सबको डिलीट कर देना है। डिलीट करने के 48 आवर्स तक आपको वेट करना है। आपको वेट क्या करना है कि आपका वॉच टाइम लेस होता है क्या, मतलब जो भी वॉच टाइम लेस हो जाता है उसके बाद भी Reapply बटन इनेबल है क्या, ये चेक करनी है। उसके बाद जब Reapply बटन इनेबल फिर भी रहता है और अब आपके चैनल पे सारे कंटेंट आपके हैं, तभी आपको Reapply करना है। लेकिन Reapply करने से पहले भी आपको एक और चीज करनी होती है, अपने सारे वीडियोस को एक बार चेक करने के बाद उसके डिस्क्रिप्शन को भी ठीक करने होते हैं। उस डिस्क्रिप्शन में आपको अपने कुछ सोशल लिंक्स वगैरह या फिर चैनल के अबाउट में अपने सोशल लिंक्स वगैरह ऐड कर सकते हैं। ये सारा कुछ करने के बाद जब फाइनली आपको लगे कि सारा कुछ हो गया है कंप्लीट और वॉच टाइम लेस होने के बाद मेरा Reapply बटन इनेबल है, तब जाके आपको Reapply बटन पे क्लिक करना है और आपका चैनल अंडर रिव्यू में चला जाएगा। और उसके बाद जैसे कि मैंने सारा कुछ एक्सप्लेन किया, ये सारा कुछ अगर आपके चैनल पे बिल्कुल प्रॉपर वे में किया गया होगा तो यूट्यूब ने आपके चैनल को Monetize कर देना है। उसके बाद आपको कोई भी इशू नहीं आएगा, आपका चैनल फाइनली Monetize हो जाएगा। बिल्कुल इस वाले यूट्यूब चैनल की तरह आपका भी चैनल Monetize हो जाएगा। बट Monetize दो वे में होता है, अपील भी बना सकते हैं आप, Reapply भी कर सकते हैं। तो Reapply करने का प्रोसेस मैंने अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है, बट appeal video की बताऊंगा तो काफ़ी ज़्यादा वीडियो लंबी हो जाएगी। ऑलरेडी मेरे चैनल पे appeal video kaise बनाते हैं डेमो वीडियो मैंने अपलोड कर रखा है, जो कि ये वाली वीडियो है। आप इस पर क्लिक करके सीख सकते हैं कि appeal video kaise बनाया जाता है और कौन बना सकता है। तो चलिए मिलते हैं उस वाले वीडियो में।